और क्या क्या पढ़ना वो आज से स्टार्ट होने वाला है। आज आपकी फर्स्ट क्लास है एक्चुअली, वो अगर ओवरऑल देखा जाए तो, क्योंकि फर्स्ट क्लास इसलिए क्योंकि आज हम लोग एक्चुअल पढ़ेंगे और पढ़ना क्या है, और सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं banking and current financial MCQs. ठीक है, तो आते हैं, स्टार्ट करते हैं। And hi Priti, good morning dear, and Saipal Debram, good morning dear Priti, और जितने भी लोग हैं और सभी को भाई वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आते हैं, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको कुछ चीजें अपडेट कर लेनी है यहाँ पर। अगर हम प्रीवियस ईयर पैटर्न की बात करें या प्रीवियस ईयर की बात करें, लास्ट ईयर की बात करें, तो उसमें जो हमारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है, जो हमारे बैंकिंग और करंट फाइनेंशियल अवेयरनेस से जो क्वेश्चन आए थे, या फिर कह सकते हो आप यूं कि current banking and financial awareness से जो क्वेश्चन देखने गए, देखने को मिला था, उसको रिलेट किया गया था स्टैटिक बैंकिंग के साथ। What is static banking? In fact आप सभी लोग जानते होंगे कि दरअसल स्टैटिक बैंकिंग है क्या, नहीं पता तो आप सुनते चलो। स्टैटिक बैंकिंग की बात करें, ठीक है, आ, जो आपके बेसिक वे में, जैसे हम लोग स्टैटिक बोलते हैं ना, जो स्थिर हो, स्थिर मतलब जो फिक्स्ड हो, एज लाइक जैसे आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है, normally RBI monetary policy, money market, capital market, NPA, ठीक है, नाबार्ड, तो ये सारी चीजें क्या है एज it is when, जैसे आरबीआई की हिस्ट्री वो कभी चेंज नहीं हो सकती है, it's static topic. अगर हम यहाँ पे करंट बैंकिंग की बात करें, ऐसे बैंकिंग जो करंट अफेयर से रिलेट होते हैं, सपोज that कि अभी अगर हम बात करें, आपने सुना होगा प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना पीएमजेडीवाई, जेडीवाई लॉन्च किया गया था ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त 2014 में, ओके। तो ये आपका एक्चुअली फिक्स्ड है, यानी कि ये आपका स्टैटिक टॉपिक है, बट उस, वो, उसके कितने साल अभी कंप्लीट हुए जनधन योजना को, how many years completed Jan Dhan Yojana, तो गाइस इट्स 9 इयर्स। ये आपका करंट का टॉपिक है। तो ऐसे क्वेश्चंस को रिले, दोनों को रिलेट करके पूछा गया था लास्ट टाइम पे, तो यहां पर हम लोग अपडेट करने वाले हैं दोनों चीजें। Is that clear? और आपका यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि आ, कितने लोग, आ, कितने मंथ का क्वेश्चन, गौतम सर का क्वेश्चन, गौतम भगत सर का क्वेश्चन है कि how many month. Guys आपको बता दें लास्ट टाइम पे सिक्स, सिक्स मंथ से क्वेश्चन आए थे अंडर, यानी कि अंडर सिक्स मंथ्स, यानी कि छह महीने के अंदर आपके क्वेश्चन पूछे गए थे। एक क्वेश्चन ऐसा था जो आपका एक साल पुराना क्वेश्चन था, बट वो क्वेश्चन क्या था, हर बार अपडेट हो रहा था, हर जैसे हर दो महीने कोई न्यूज ऐसा है कि उसी को रिकॉल करती है आरबीआई, तो ऐसा कुछ क्वेश्चन था, only one question. Otherwise overall सारे क्वेश्चन की बात करें ओनली यानी अंडर सिक्स मंथ, यानी छह महीने के अंदर का था, ठीक है। और अंकित बोल रहे हैं I think this is the pre recorded class. Ankit sir pre recorded कहाँ होगा डियर, आपका नाम ले रहे हैं तो प्री रिकॉर्डेड कैसे हो जाएगा? तो <laughs> यार प्री रिकॉर्डेड नहीं है मेरे भाई, don't worry, हम आपके साथ हमेशा रहेंगे। और हाँ, हमने आपको बोला था लास्ट क्लास में कि आपको हम आ, टेलीग्राम ग्रुप भी देंगे, ठीक है। एंड आज आपकी क्लासेस भी होंगी और सारी चीजें कवर करेंगे, प्रॉमिस है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो बताना फिर मेरे को, ठीक है। रचित बोले नोटिफिकेशन नहीं मिला। अच्छा Rachit, notification I don't know यार क्यों नहीं मिला, अभी बहुत ज्यादा टेक्निकल वो है नहीं साउंड हम, बट हाँ कभी-कभी हो जाता है, ठीक है। तो अभी अभी कुछ देखो, ऐश्वर्या मयू, बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, बस हम लोग यही डिस्कस कर रहे थे कि दरअसल क्या आया था, कैसा क्वेश्चन आया था, that's it. अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो सभी लोग आ गए, स्टार्ट करें। Prabhat Kumar Mishra sir timing early करो। प्रभात सर जस्ट इसके पहले मेरी एक क्लास थी, ठीक है, तो उसके लिए आपको वो वाली वो वाली क्लास मेरी कंप्लीट हो जाएगी तो हम आपका ये इसको शेड्यूल कर देंगे, यानी कि अर्ली मॉर्निंग कर लेंगे, यानी कि आठ बजे, यानी एट एम पे कर लेंगे, ओके। तो आते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो गाइस जैसा कि आपको पता होगा, ये आपकी स्क्रीन पर देखो, यहां पर आपको हम क्वेश्चन और आर्टिकल दोनों के फॉर्म में लेके चलेंगे, यानी कि पहले आपका एमसीक्यूज के फॉर्म में होगा, बट एमसीक्यूज ही नहीं पढ़ना आपको, देन इसके बाद आपका जो कोर आर्टिकल है, इसका आर्टिकल है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी कि जस्ट इसके बाद आपका हम आर्टिकल कवर कराएंगे। कैसे, ठीक है, तो आपको आ, स्टार्ट करते हैं। Why recorded class, why no live class? Sunil sir recorded नहीं है, लाइव क्लास है, हम आपका नाम देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये रिकॉर्डेड कैसे हो सकता है? एक मिनट, आपको वॉइस क्लियर आ रही है? ठीक है, आप हाँ, आप रिकॉर्डेड क्लास नहीं है डियर, ये लाइव क्लास है, ठीक है। तो आप आ, आते हैं, स्टार्ट करते हैं यार। तो हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन देखो, यहाँ पे कमेंट आ रहा है, यहाँ पे आ, राजन सिंह सर का कमेंट भी आ गया, देखिएगा दोस्तों। ये पहला क्वेश्चन है और ये जुलाई मंथ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, बैंकिंग एंड करंट फाइनेंस, ठीक है। देखिएगा, which of the following has introduced digital payment facility through WhatsApp and UPI, यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के लिए। अब यहां पर क्वेश्चन क्या है कि अब ये नॉर्मल क्वेश्चन आपका ऐसे बन रहा है, अब इसका आर्टिकल भी हम आपसे डिस्कस करेंगे, बट उसके पहले आपका आंसर क्या है, ठीक है। तो इनमें से कौन से, किसने इंट्रोड्यूस कराया है digital payment facility through WhatsApp, यानी कि व्हाट्सएप पे एंड यूपीआई, यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। अब यहां पर दो पॉइंट आ रहे हैं यूपीआई, पहले चीज तो यूपीआई के बारे में अभी अपडेट करने वाले हैं, बट इसका आंसर क्या होगा, Tata AIA insurance. Guys Tata AIA, Tata AIA ने इंट्रोड्यूस किया है अपने जो उनके जो कस्टमर हैं उनको ऑटो पे के लिए। ऑटो पे आई थिंक आप सभी लोग समझते होंगे, ऑटो पे यानी कि प्रीमियम जब रिन्यूअल होता है तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे कस्टमर ऐसे होते हैं, मैक्सिमम कस्टमर ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, ऑटो रिन्यू नहीं कर रहे, यानी कि रिन्यू नहीं कर पाते, वो स्किप हो जाता है, भूल जाते हैं, वो लैप्स हो जाता है पॉलिसी। तो इसी के लिए टाटा एआईए इंश्योरेंस ने क्या किया है, टाई अप किया है, यानी कि अपने आप एमओयू साइन किया है या टाई अप कर सकते हो, पार्टनरशिप किया है किसके साथ, व्हाट्सएप पे और यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के साथ, कि वो ऑटोमेटिकली अगर ऑटो डेबिट यानी कि जिसको हम बोलते हैं ई मैंडेट अगर कर रखा है तो ऑटोमेटिकली उनके अकाउंट से पैसा क्या हो जाएगा, डिडक्ट हो जाएगा। Is that clear? आपको समझ में आया? अब दोस्तों बात आती है UPI, what is the full form of UPI? सबसे पहला question, full form of UPI.
आप सभी को पता है, कितने लोगों को पता है यूपीआई का पूरा नाम? सबको पता होगा, आप सभी बैंकर हो, कॉमन चीज है यूपीआई। गाइस यूपीआई में मिनिमम और मैक्सिमम कितने डिजिट का हम लोग पिन जनरेट कर सकते हैं? एनीवन? हाउ मेनी डिजिट, यानी कितने डिजिट का पिन हम लोग जनरेट कर सकते हैं अंडर यूपीआई, यूपीआई के अंडर में, ठीक है। एनीवन, कोई मिनिमम और मैक्सिमम? और गौतम सर बोल रहे हैं सिक्स, एंड मैक्सिमम लोगों का कमेंट आ रहा है six, six, four and exactly चार से छह, फोर टू सिक्स डिजिट का हम लोग पिन जनरेट कर सकते हैं। गाइस वन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन है, यूपीआई किस कमिटी ने रिकमेंड किया था? यूपीआई को किस कमिटी ने रिकमेंड किया था इंडिया में कि यूपीआई कॉन्सेप्ट होना चाहिए ऐसा, ऐसा? क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि अभी ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, एंथनी अल्बानीज, ठीक है, जब जी ट्वेंटी में आए थे तो वो बाहर गए थे और आपने देखा होगा एक सोशल मीडिया पे एक पिक्चर आ रही थी कि वो मार्केट से मिर्ची, हरी मिर्च यानी चिली वो परचेस कर रहे थे, मतलब ऐसे चेक करने के लिए, और उन्होंने ऑटो यानी कि पे किया और मैसेज आया कि दस रुपए प्राप्त हुए, धन्यवाद, ऐसे करके जो आता है साउंड बॉक्स से, बहुत खुश हुए, यानी कि ये उन, उन लोगों के क्या है, वो उनके, उनके लिए नया चीज है। तो कहीं ना कहीं वो चीज है, ऐसा यूपीआई को अडॉप्ट करने के लिए बहुत सारी कंट्रियां ऐसे वर्क कर रही हैं इसके लिए। तो यहां पर क्वेश्चन ये है कि किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था और यूपीआई किसका प्रोडक्ट है? यूपीआई किसका प्रोडक्ट है? तो यूपीआई है एनपीसीआई का product. NPCI National Payments Corporation of India. What is the full form of NPCI? It's National Payments Corporation of India with headquarter located in कहां पर? मुंबई। एंड दोस्तों हु इज द हेड, यानी who is the chief of NPCI? Dilip Asbe. कौन? दिलीप आसबे। एंड दोस्तों एनपीसीआई को लाया किसने था? किसने लाया था? तो गाइस आरबीआई ने। अब ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, नॉर्मल बैंकर वाला क्वेश्चन है। अब थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन कि NPCI was registered under which act, ये याद रखना। तो अंडर विच सेक्शन, ऐसा भी क्वेश्चन आता है। तो एनपीसीआई रजिस्टर्ड है और किसके अंडर में आता है? तो guys it's registered under Companies Act 1956 which amended, यानी जो अमेंड हुआ था इन विच ईयर, इट्स 2013, यानी कंपनीज एक्ट 2013 अंडर सेक्शन 8, 8 के अंतर्गत एनपीसीआई को मेंशन किया गया है। और अगर ये कंपनीज एक्ट 1956 की बात करते हो तो इसका सेक्शन 25। Is that clear? तो आपको समझ में आए मेरी बात, हम क्या कहना चाह रहे थे? एनपीसीआई किस एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड है? तो गाइस कंपनीज एक्ट 1956 सेक्शन 25। अगर 1956 बोलते हो तो, अगर आप कंपनीज एक्ट 2013 मेंशन करते हो इट्स सेक्शन 8। ये ध्यान रखना, it's very very important guys. I hope की चीजें क्लियर होंगी। Of course Gautam sir don't worry, आपकी क्लासेस पीडीएफ सब मिलेंगी आपको। अभी एक दो क्लास और कर लो, अदरवाइज हम आपको अपना पर्सनल नंबर दे देंगे, ठीक है। पर्सनल नंबर से क्या होगा, अगर आपको कोई डाउट हो मेरे सब्जेक्ट का या फिर इनफैक्ट किसी का भी, तो हम ही देख रहे हैं, वो सारा चीज आप बता देना मेरे को, ठीक है। सो क्लियर है गाइस?
ओके, मिथुन मेतिंगल कमिटी, या एग्जैक्टली कमिटी का नाम क्या है, किस कमिटी ने रिकमेंड किया था? गाइस आपको कुछ चीजें और अपडेट करा देते हैं हम यहां पर। जैसे आपने सुना होगा आरबीआई किस कमीशन के रिकमेंडेशन पे एस्टैब्लिश हुआ, आरबीआई किस कमीशन के रिकमेंडेशन पे एस्टैब्लिश हुआ? तो दोस्तों आरबीआई कमीशन का नाम था Hilton and Young commission, Hilton and Young commission which known as, ठीक है, royal commission, also known as royal commission. ये रॉयल कमीशन के नाम से भी जाना जाता था। इसी कमिटी ने रिकमेंड किया था आरबीआई का नाम, पहला चीज, फर्स्ट थिंग। सेकंड, नाबार्ड, जैसे बड़ी बड़ी बॉडीज है तो वैसे कहीं नहीं नाबार्ड तो आपको बी शिवरमन कमेटी, वैसे ही आपका एटीएम भी है। एटीएम किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? It's C Rangarajan committee. हमारा जो एटीएम है जो हम और आप यूज करते हैं, ये किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? तो guys C Rangarajan committee, C Rangarajan. Guys ये क्वेश्चन आपका, ये क्वेश्चन आपका रिटन एग्जाम के लिए सूटेबल नहीं है, बट इंटरव्यू के लिए सबसे सटीक क्वेश्चन है। It's very very crucial guys, because you are banker, और बैंकर से ये क्वेश्चन आपसे काउंटर होंगे ही होंगे, लिख के ले लो आप। जो पैनलिस्ट होते हैं, जो पैनल होते हैं, वो आपसे ये जानना चाहते हैं कि आप अवेयर कितने हो, सचेत कितने हो, आपको नॉलेज कितना है, आपका बैकग्राउंड जो है भी है, आप सेल्स, सीनियर सेल्स मैनेजर हो, डजंट मैटर, आप क्या है ऑपरेशंस में आप कोई एक अच्छे पोस्ट पर हो, एक ऑफिसर पोस्ट पर बैठे हो, वो फर्क नहीं पड़ता, आपको नॉलेज कितना है ये मैटर करता है, because SBI लेके जा रही है अपने यहाँ पर सर्कल बेस्ड ऑफिसर बना के। तो ऐसे क्वेश्चन आपके इंटरव्यू के लिए बहुत कॉमन बनते हैं। तो कमिटीज लाइक ये चीज है, ये बहुत कम हम लोग आप अपडेट कर पाते हैं। तो आप कमिटी का नाम याद रखना है, कौन सी कमिटी थी जिसने रिकमेंड किया था यूपीआई को, जिसने सबसे पहली बार, तो रंग, सॉरी माफ कीजिएगा, रघुराम जी राजन कमेटी। किसने? रघुराम जी राजन, ठीक है, रघुराम गोविंद राजन, जो हमारे यहाँ के सबसे बेस्ट आरबीआई गवर्नर के तौर पर जाने जाते हैं। रघुराम जी राजन कमेटी ने रिकमेंड किया था कि हमारे यहाँ पे एक ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए, एक इंटरफेस होना चाहिए जो आज में हम लोग फॉलो कर रहे हैं यूपीआई। बट यहां पर अलग अलग कमिटीज बटी, बट इन्होंने रिकमेंड किया था, जैसे एटीएम को सी रंगराजन कमेटी ने रिकमेंड किया था। याद रखिएगा ये सारी चीजें। ओके गाइस, I hope की चीजें क्लियर होंगी। Any doubt, any question? Mukesh, if it could be possible tech class. हाँ, of course Mukesh sir, of course possible है, बट अब थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको। मैंने ये रीजन बताया, हम मॉर्निंग सेवन ए एम से क्लास ले रहे हैं और रात में मेरी टेन टू इलेवन क्लासेस भी होती है। रीजन यही आपको, इसीलिए हम और अर्ली मॉर्निंग कर देंगे, प्रॉमिस है इस चीज का, ठीक है। बस थोड़ा दिन टाइम दे दो, विद इन वन वीक या one and half week. Okay Mukesh sir. तो गाइस ये आप डोंट वरी, एनोटेशन के साथ हम आपको पीडीएफ भी अपलोड करेंगे जितना लिखा हुआ है ये सारी चीजें, ठीक है। आते हैं अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं। इट्स आंसर इज फर्स्ट, आपको आंसर भी मिलेगा यहाँ पर। एंड uh, अब देखिएगा यहाँ पर अब यहां पर आपका आर्टिकल है, digital payment facility has been introduced by Tata AIA insurance. Is that clear? First point. Second point, it has launched digital payment through WhatsApp and UPI interface. Okay great, ये भी आपको पता है। With this feature customer will be able to pay policy premiums digitally. I know सबको पता है पॉलिसी पे भाई किसी कोई भी इंश्योरेंस कंपनी अगर इन, आ, क्या कर रही है, लिंक कर रही है, तो ऑफकोर्स सी बात है, या फिर टाई अप कर रही है डिजिटली यूपीआई और व्हाट्सएप पे के लिए, तो ऑफकोर्स सी बात है वो डिजिटली प्रीमियम ही पे होगा, आपको ऑफिशियली जाके आपको पे नहीं करना पड़ेगा, फिर मैनुअली जाके पे नहीं करना पड़ेगा। They will instantly receive confirmation acknowledgement. अब आप पे कर दोगे तो वहां पे लिख के आ जाता है your payment success via multiple digital payments methods, यानी डिजिटली पेमेंट मेथड जैसे आपका क्या है, आपका यूपीआई हो गया, अब आपका व्हाट्सएप पे हो गया, फोन पे के साथ टाई अप कर लिया, गूगल पे के साथ टाई अप कर लिया, ऑटो पे के लिए, तो ये सारी चीजें। तो आपसे नॉर्मली क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस हो सकता है। तो ये आपके आर्टिकल आए थे, उस आर्टिकल को हमने यहां पर लगा रखा और उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन हमने आपको, आपको सामने रख रखा है ताकि आपको उस क्वेश्चन के थ्रू वो आर्टिकल याद रहे। चीजें क्लियर है? किरण कुमार सर वेब पे लाइव नहीं आ रहा है। Susmita Paul Chaudhary sir sound is too low. देखो आ, आप सभी को प्रॉब्लम्स आ रही है, आप सभी को प्रॉब्लम आ रही है। गाइस प्लीज एक बार कंफर्मेशन दे दो यार आप लोग, ठीक है? आप लोग बोला करो और मेरी क्लास में तो जरूर बोला करो, आप लोग कमेंट करो। अभी आपका कुछ ऐसा भी फीचर है यहाँ पे जिसमें हम आपको आ, आपके वीडियो भी आ सकता है, तो वो भी हम बात करेंगे। बहरहाल अभी तो आप बोला करो, ठीक है? नो अच्छा कोई नहीं, आपको देखो सभी को आ रहा है, जिसका साउंड लो है, ठीक है, तो प्लीज मैम आप अपना ईयरफोन, अपने ईयरफोन से यूज करो, आप लैपटॉप के चक्कर में मत पड़ो। अगर लैपटॉप बिल्कुल अच्छा है तो आप स्पीकर लगा रखा है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये वेब के थ्रू वॉइस जाती है तो थोड़ा बहुत अप एंड डाउन हो सकता है, नेटवर्क कनेक्टिविटी के, के थ्रू भी कोई थोड़ा इशू हो सकता है, ठीक है। <laughs> सुमित बोल रहे हैं you are very much audible. <laughs> Thank you यार, अच्छा लगा क्योंकि ये सब लिए ये बोलता है, मेरे को यही सुनना होता है, ठीक है। एनीवे नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं, अगले पॉइंट को चलते हैं। Guys, how much was uh, uh, how much was the center fiscal deficit at the end of May? देखो ये क्वेश्चन जो है मई के अंत में पूछा जा रहा है, मई, मई जून जुलाई। तो ये आपका क्या है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं होता। रीजन इस क्या कि ये स्पेसिफिक मंथ मेंशन किया गया है, बट फिर भी आपको यहां पर ये याद रखना है कि क्वेश्चन क्या बनता है, <clears throat> ठीक है। Uh, जो नॉर्मली यहाँ की फिस्कल डेफिसिट क्या था सेंटर यानी केंद्र सरकार का at the end of the May, May के लास्ट में, तो फिस्कल डेफिसिट क्या था? तो गाइज यहां पर आपसे क्वेश्चन ये ध्यान रखना है, और ये क्वेश्चन क्या बनता है इसका, इसमें गवर्नमेंट का कितना लॉस था, यानी कि फिस्कल डेफिसिट था 1.1 लाख करोड़ रुपए।
एक दशमलव एक लाख करोड़। अभी दोस्तों अभी आ, एक रिपोर्ट आई है आरबीआई के द्वारा। आरबीआई ने ये रिपोर्ट दिया कि हमारे पास इतना फॉरेन रिजर्व एक्सचेंज है, यानी कि फॉरेन रिजर्व है, ठीक है, हमारे पास इतना फॉरेन रिजर्व है या फॉरेक्स रिजर्व है कि अगर हम लोग जितना भी हमारा लॉ, हमारी गवर्नमेंट का जितना क्या है कि डेफिसिट है, घाटा है, यानी कि जो हम लोगों ने लोन ले रखा है, चाहे वो वर्ल्ड बैंक से हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक से हो या फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी से हो, डजंट मैटर, जितना भी हमारी बोरोविंग है, जितना भी हमारा क्या है डेफिसिट है, घाटा है, अगर हम उस चीज को अगर कवर करना चाहें तो हम अपने रिजर्व से कितने परसेंट तक कवर कर सकते हैं। सपोज that हमारा टोटल ओवरऑल बोरोइंग कितनी है, इट्स हंड्रेड रुपीज, और हमारे पास जो फॉरेक्स रिजर्व है, फॉरेन एक्सचेंज जो रिजर्व है वो कितना है, जितना भी है हमारे लॉस का कितना कवर कर रहा है, अप्रॉक्स 93%। ये रिपोर्ट रिलीज किया है अभी आरबीआई ने, यानी कि लोगों में विश्वास दिखाने के लिए डोंट वरी, हमारा, हमारी हालत श्रीलंका जैसी नहीं होगी, श्रीलंकन इकोनॉमी के जैसे नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास इतना रिजर्व है। तो अब लोगों ने बोला कि भाई अरे रिजर्व का ही तो इशू है कि श्रीलंका में रिजर्व क्या हो गया, खत्म हो गया, यानी कि पूरी पूरे वाइप आउट हो गया, यानी पूरी तरीके से खत्म हो गया वहां के सेंट्रल बैंक का रिजर्व, तो वही तो हालत हुआ है। तो लोगों ने बोला कि नहीं, ये एक तरीका है आपको बताने का कि भाई हमारे पास जो लॉस है वो चलेगा ही, और हमारी इकोनॉमी अभी रनिंग इकोनॉमी अभी क्या है, अभी लीडिंग इकोनॉमी है, तो इतनी इश्यू नहीं होने वाली। इसके ऊपर एक आर्टिकल भी मैंने दिखाया था आपको, आप देखोगे यूट्यूब पे तो आपको मिलेगा, अदरवाइज अभी ये न्यूज आने वाला है आगे में, अभी हम आपको नवंबर मंथ में कवर कराएंगे ये न्यूज, ठीक है। तो आपको यहां पर याद रखना है, तो fiscal deficit at the end of the May, तो गाइस इट्स 1.1 लाख करोड़। दोस्तों यहां पर आपका पूरा मेंशन किया हुआ कि मई 2023 में is what 11.8% of budget estimates for financial year 24। It was 12.3 of annual, uh, financial year 23 budget estimate in the same period of the last year. यानी कि जो लास्ट टाइम पे जो था ये same financial year budget estimate था, सेम पीरियड था, यानी कि इसी टाइम पर उतना कितना परसेंट था, 12.3%। According to the data of the controller general, यानी कि सीजीए, एक होता है CAG controller and auditor general, और एक होता है सीजीए यानी controller general of accounts. The fiscal deficit was two lakh ten thousand two hundred eighty seven crore at the end of the May 2023। तो यार ये आपका ये डेटा है, ये जो आपका डेटा आता रहता है इसी के अकॉर्डिंग तो आप हम, हमको कभी-कभी कुछ चीजों के ऊपर डेटा भी अपडेट करना पड़ता है, बट जरूरी नहीं ये इतना इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि स्पेसिफिक मंथ अगर आपसे पूछा जाएगा तो वो ज्यादा जरूरी नहीं होता हमारे एग्जाम के लिए। क्योंकि अभी तक लास्ट टाइम के जो हमने, जो बहुत सारे कैंडिडेट थे जिनका सिलेक्शन हुआ, हमने उनसे पूछा था एग्जाम से पहले, तो उन्होंने बोला कि सर डेटा फॉर्म में नहीं आता, बट हाँ आपके आरबीआई के द्वारा जो डेटा आता है उससे क्वेश्चन जरूर पॉइंट आउट किए जाते हैं। तो आरबीआई वाला जो डेटा आता है वो ज्यादा से ज्यादा आपके मॉनेटरी पॉलिसी से पॉइंट आउट करके ज्यादा डिस्कस किए जाते हैं, ठीक है।
अगले पॉइंट के ऊपर मूव करते हैं। Guys, which of the following banks has launched 34 transactions banking hubs in the top 21 district centers for efficient solutions? ठीक है, 34 transactions banking hub, banking hub guys I think आप सभी लोग जानते होंगे। आप सभी लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन पॉइंट आउट है, 21 डिस्ट्रिक्ट, 21 डिस्ट्रिक्ट में, 21 डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स में और 34 बैंकिंग हब्स ओपन करने जा रहा है, इनमें से कौन सा? और गौतम सर का कमेंट आ रहा है State Bank of India. Anyone guys, और सारे लोग, और किसी लोगों का? State Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank of India, Axis Bank. दोस्तों State Bank of India establish हुआ था 1955 में, सुनते चलना। पंजाब नेशनल बैंक आया था 1894 में guys, Union Bank of India 1919 में, एक्सिस बैंक 1993 में और आईसीआईसीआई 1994। Is that clear? और दोस्तों आपको बता दें इनमें से आपका ओनली वन, ये इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। अदरवाइज सबके हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में। आपका सबसे सपोज that आप, आप किसी बैंक में हो, सपोज that आप एक्सिस बैंक में जॉब कर रहे थे, ठीक है, आपसे आप जाओगे पैनल के सामने, हम रिटन एग्जाम का छोड़ दे रहे हैं, आगे की बात करते हैं, क्योंकि हमें पता है आप लोग इतना डेडिकेटेड हो कि आप रिटन क्वालिफाई कर लोगे, थोड़ी सी अगर मेहनत करोगे ईमानदारी से तो। क्यों लास्ट टाइम में मैंने देखा है बहुत सारे सर लोग ऐसे थे जो इतने अच्छे खासे पोस्ट पर थे। लास्ट टाइम पे तो एनबीएफसी का भी ऑफर था, एनबीएफसी के जो एक्सपीरियंस थे वो भी अप्लाई कर सकते थे, बट इस बार वो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो अगर हम बात करें नेक्स्ट प्रीवियस ईयर की, तो वहां पे बहुत नॉर्मल क्वेश्चंस पॉइंट आउट किए गए थे। जस्ट बैंक में जो बंदा या कैंडिडेट जॉब कर रहे हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत पूछा गया, वो पूछा ही जाएगा, इस बार भी पूछा जाएगा। तो कोई कोई एक्सिस बैंक में थे, तो एक्सिस बैंक किस ईयर में आया था, एक्सिस बैंक के फाउंडर कौन थे, या एक्सिस बैंक फाउंड कब हुआ था, एक्सिस बैंक का इसके पहले नाम क्या था, ठीक है, और एक्सिस बैंक के अभी करंट टाइम पे सीएमडी कौन है, ये कॉमन चीजें बनती हैं। तो यार आपको पता होना चाहिए एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक किस ईयर में आया था, 1993 में। अगर उन्नीस सौ तिरानवे से पहले, 1993 से पहले की बात करें तो एक्सिस बैंक को किस नाम से जाना जाता था? एनीवन गाइस, एक्सिस बैंक को किस नाम से? एक, एक, एक नॉर्मल जनरल क्वेश्चन है। अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में भी बात करेंगे। अनिल सर अगर आ, या एग्जैक्टली यार अभी इंग्लिश में भी आपको मिलेंगे सारे, डोंट वरी। अगर आपको बहुत ज्यादा प्रॉपर वे में इंग्लिश में चाहिए तो आपको अभी एक दूसरा अभी आपको फॉर्म फिल किया जाएगा, ठीक है, एंड uh, उस फॉर्म में आप फिल कर देना कि आपको प्रॉपर इंग्लिश में चाहिए, तो आपको इंग्लिश की क्लासेस भी मिल जाएंगी। अभी हम लोग प्लान कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग, अगर प्रॉपर वे में इंग्लिश चाहिए, क्योंकि यहाँ हिंदी और इंग्लिश की मेजोरिटी है डियर, सो हम अब हम लोग को मैनेज करना ही पड़ेगा। Exactly it's UTI, Unit Trust of India के नाम से जाना जाता था इसके पहले एक्सिस, ये आप सभी को याद रखना है। Unit Trust of India. Axis Bank Amitabh Chaudhry अभी हेड है वर्तमान समय में, प्रेजेंट टाइम पे, ठीक है। एक्सिस बैंक के एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों लाइम और माई, ठीक है, एक्सिस ओपन, बहुत सारा है। तो लाइम किसका एप्लीकेशन है? एक्सिस बैंक का ही एप्लीकेशन है, ये ध्यान रखना। अब यहां पर इसका आंसर क्या होगा? जो 21 district and 34 bank transaction, transaction banking hub लगाने जा रही है, it's State Bank of India. Guys, State Bank of India की बात करते हैं। State Bank of India establish हुआ था फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955। दोस्तों अगर हम 2023 की बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना कौन सा फाउंडेशन ईयर ऑब्जर्व करवाया? So guys it's 68th foundation year. कौन सा foundation year? It's 68th foundation year observe करवाया इन 2023 फर्स्ट ऑफ जुलाई, 1 जुलाई को। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसके पहले किस नाम से जाना जाता था? तो guys it's Imperial Bank of India. यहां पर कमेंट भी आया धर्मेंद्र सर का, Imperial Bank of India, Imperial Bank of India. Imperial Bank of India was established in which year? In 1921. Guys, in which year? 1921 में आया था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 में। और imperial bank, imperial bank of India कितने बैंकों से मिलके बना था? तो गाइस देयर आर 3। और, और तीनों बैंकों को किस नाम से बोला जाता था? It's Presidency Bank. Which name? तो इट्स प्रेसिडेंसी बैंक, यानी तीन प्रेसिडेंसी बैंकों को मर्ज करके नाम बना 1921 में Imperial Bank of India and, uh, 1955, ठीक है, फर्स्ट ऑफ जुलाई को इसका नाम क्या रखा गया? State Bank of India. Is that clear? एक सबसे important question, State Bank of India किस कमिटी के रिकमेंडेशन पे स्टैब्लिश कराया गया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किस कमिटी ने इसको रिकमेंड किया था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि, अ, स्थापना होनी चाहिए ना इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदल के? तो गाइस आपको याद रखना है Gorewala committee. Which committee? It's a Gorewala committee. Exactly Dharmendra sir, great. Sumit भाई वेल डन यार, बहुत अच्छे, गुड, ठीक है। तो आपको याद ना Gorewala committee. Which committee? Gorewala committee ने रिकमेंड किया था कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि जो फर्स्ट ऑफ जुलाई 1955 में। तो कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं, SBI डे, आरबीआई डे, तो RBI day first of April, SBI day first of July, that's it. और 1 जुलाई की बात करें तो बहुत सारे डे होते हैं। 1 जुलाई, first of July GST day, first of July doctors day, first of July और कौन सा डे हो सकता है? Chartered accountant day. तो 1 जुलाई को बहुत सारे, फर्स्ट जुलाई जीएसटी डे, ऐसे क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पॉइंट आउट किए जाते हैं। एग्जैक्टली गौतम सर, ग्रेट। तो गाइस आई होप की चीजें क्लियर होंगी आपको यहां पर, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी? तो अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है, ठीक है, क्या 21 डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स में, 21 जिलों में हम 34 ट्रांजैक्शंस बैंकिंग हब्स लगाएंगे। क्या लगाएंगे? बैंकिंग हब्स लगाएगा, जो ट्रांजैक्शन बैंकिंग हब के नाम से जाना जाएगा।
Vidit sir बोले sir making notes at a time पर, ऑफ कोर्स विदित, ऑफ कोर्स आप सुनो पहले, आप नोट्स के चक्कर में ना पड़ो, ये मेरी जिम्मेदारी है, हम आपको पीडीएफ शेयर करेंगे डियर, डोंट वरी, ठीक है। हम आपको बिल्कुल एनोटेशन के साथ बिल्कुल ऐसे ही आपको पीडीएफ शेयर कर देंगे ताकि आप क्या कर सको, उसको आप देख के अपडेट कर सको, या फिर आप एक बार रिवीजन फॉर्म में जाओगे तो ये सारी चीजें रिकॉल हो जाएंगी। ओके, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं, अगले पॉइंट को मूव करते हैं गाइस। यहां पर आपका सारा चीज है। Transaction banking hub has been launched by State Bank of India for efficient solution. The aim of these hub is provide comprehensive solution, solutions for transactions, payments and collections. आपने एक नाम सुना होगा, अगर आप, अ, सभी लोग बैंकर हो, आप सब लोगों ने नाम सुना होगा ई कियोस्क के, नाम सुना है कि नहीं? ई कियोस्क के। ई कियोस्क में क्या होता है, हम जहां पे पासबुक भी प्रिंट कर सकते हैं, आप अपना चेक भी जमा कर सकते हो, ठीक है, आप, आ, आप कैश भी डिपॉजिट कर सकते हो, विड्रॉ भी कर सकते हो, मतलब मैक्सिमम फैसिलिटीज जो होती है हमारी वो वहां पर अवेलेबल हो जाती है। सेम एज इट इज ये ट्रांजैक्शंस बैंकिंग हब्स का भी कॉन्सेप्ट यही है, ठीक है। Okay guys, next point move करते हैं। अगला point, what of the following has been first country to pledge support for the 1 trillion US dollar funding milestone for startup ecosystem by 2030? यार निम्नलिखित में से कौन 2030 तक स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के लिए 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर फंडिंग के लिए, ठीक है, समर्थन देने का वादा करने वाला पहला देश बन गया? यानी कि किसको? इंडिया को, इंडिया को सपोर्ट करेगा। <clears throat> महेंद्र सर ऑफ कोर्स कर देंगे हम आपको, पहले क्लास तो कर लीजिए सर, हम पक्का प्रॉमिस आपको दे देंगे सर, ठीक है। अभी क्लास कर लीजिए प्लीज, आप लोग पहले भी सुन लो, जो सारे डाउट होंगे आप हम आपसे लास्ट में लेंगे, तो प्लीज आप सभी लोग थोड़ा सा भी कर लेना। हाँ, महेंद्र सर आपको पक्का प्रॉमिस आपको दे देंगे पीडीएफ, ठीक है। एग्जैक्टली मुकेश सर, ठीक है। It's Saudi Arabia, Saudi Arabia जिसकी कैपिटल क्या है? It's Riyadh, Riyadh and currency is riyal. आप रियाल को याद कर सकते हो ट्रिकी वे में। अब आपको लगेगा कि दरअसल ये आपको जनरल अवेयरनेस का टॉपिक है, बट हम आपको अपडेट कराते चल रहे हैं। बॉयज क्यों अच्छे होते हैं, बॉयज क्यों अच्छे होते हैं, ठीक है। अब भाई अब हम लोग अच्छे होते हैं तो अब इसमें हम क्या ही बता सकते हैं। बॉयज क्यों अच्छे होते हैं, अच्छे होने का मतलब बस एक स्टेटमेंट बना है, जो अल्फाबेट्स हैं ये सब किसी न किसी कंट्री के लिए स्टैंड करते हैं। ऐसी कंट्रियां जिसकी करेंसी रियाल है या फिर रियल है, R E A L real, या फिर लाइक इस तरह रियाल है, इन सब करेंसियों के ट्रिक है। बॉयज क्यों अच्छे होते हैं guys? B stand for Brazil, Brazil की करेंसी क्या है? It's a real, R E A L real. O stand for Oman, Y stand for Yemen, S stand for Saudi Arabia, and guys Q stand for Qatar.
That's it. तो इन सभी कंट्रियों की करेंसी क्या है? रियाल या रील। रील मतलब रियल जिसको हम बोलते हैं, रियल तो ब्राजील का, ओनली रियल ब्राजील का, आर ई एल, ठीक है, और रियाल ऐसे। तो सऊदी अरेबिया की करेंसी क्या है? रियाल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इन्होंने क्या क्या स्टार्टअप को सपोर्ट करने की बात की। अभी पूरे विश्व की बात करें, पूरे वर्ल्ड की बात करें, रिसेंटली डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है, रिसेंटली उस, उस कंपनी का नाम का ट्रैक्शन, ट्रैक्शन नाम का एक कंपनी है जो ये डेटा रिलीज किया है कि किस कंट्री में सबसे, यानी किस कंट्री में और किस स्टेट में, उसके कंट्री के स्टेट में सबसे ज्यादा फीमेल स्टार्टअप्स, फीमेल के द्वारा, फीमेल लेड स्टार्टअप्स कहां पर सबसे ज्यादा है। तो गाइस पूरे विश्व में इंडिया थर्ड रैंक पर आता है सबसे ज्यादा स्टार्टअप के मामले में, नंबर वन यूएस, नंबर सेकंड पर चाइना एंड थर्ड पर इंडिया। और इंडिया में सबसे ज्यादा वुमेन लेड स्टार्टअप कहां पर है? तो महिलाओं के द्वारा चलने वाला स्टार्टअप या महिलाओं के द्वारा संचालित वुमेन लेड स्टार्टअप सबसे ज्यादा कहां पर है? तो first city is Bengaluru and guys second is Mumbai and third is Delhi. ये, ये नॉर्मल चीज है एग्जैक्टली, ठीक है। श्रीनिवास सुलू, ठीक है, Srinivas Sulu sir, exactly it's Bengaluru guys, Bengaluru, Mumbai and Delhi, top three state cities ये हैं जहां पर वुमेन लेड स्टार्टअप सबसे ज्यादा है। ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आपके नॉर्मल बैंक एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, बट आपको भी पता होना चाहिए। तो गाइस इट्स सऊदी अरेबिया जिसने इस बात के लिए प्रॉमिस किया है कि सर आने 2030 तक, 2030 तक हम आपको क्या करेंगे, 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर की फंडिंग करेंगे फॉर किसके लिए, स्टार्टअप को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो option D is the correct answer guys. G20 nations have agreed to adopt definition framework for startups. They have agreed to create a definition framework for startups and to ease market regulation for startups. और यहाँ पे देखो लिखा होगा the joint communique, uh, com, uh, communique was adopted at the, uh, Startup 20 Shikhar Summit on 4th of July 2023. यहाँ पर ये सारा कुछ लिखा हुआ है जो इन्होंने, uh, स्टार्टअप समिट हुआ था आपका गुरुग्राम में, वहीं पर ये सऊदी अरेबिया ने ये प्लेज लिया था, शपथ लिया था, ठीक है। एक चीज याद रखना है, यहाँ पर एक दो पॉइंट और आपके आ गए हैं। It's a G twenty guys, do you know about, uh, what is, uh, G20? G20, how many countries in G20? What is the theme of G20? And G20 was formed in which year? And, uh, who is the founder of G20? सबको पता है ये सारी चीजें, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, क्योंकि 2023 का जो प्रेसिडेंसी यानी चेयरमैनशिप था वो किसके पास था, अध्यक्षता किसके पास थी, इंडिया के पास। लेकिन फर्स्ट ऑफ दिसंबर को ये चेयरमैनशिप किसके पास चला गया, तो ब्राजील के पास। किसके पास गया, ब्राजील के पास। यानी कि अब हम, हम अध्यक्ष, अब हम प्रेसिडेंट नहीं है, यानी कि हमारे पास अब प्रेसिडेंसी नहीं है इंडिया के पास। अब ये प्रेसिडेंसी किसके पास चली गई है, तो ब्राजील के पास चली गई 1 दिसंबर से। अब ध्यान सुनना, जी ट्वेंटी गाइस फॉर्म हुआ था 1999 में, इन विच ईयर, 1999 में।
Who is the founder of G twenty guys? G twenty के फाउंडर है जी सेवन गाइस। हु? तो कौन? तो it's G seven, group of seven, group of twenty. अब G twenty known as G twenty one actually, क्यों? क्योंकि एक, एक यूनियन और ऐड हो गया इसमें, अफ्रीकन यूनियन। अब याद करने का तरीका बता देते हैं, ठीक है। 2023 की प्रेसिडेंसी किसके पास थी? भारत के पास थी। किसके पास? भारत के पास थी। एंड गाइस याद रखना, what is the theme of 2023 G twenty press, G twenty? 2023 का थीम क्या है? तो वन लाइन बस, वसुधैव कुटुंबकम। What is the theme? तो इट्स वसुधैव कुटुंबकम। आप लोग बोर हो रहे हो? आप लोग का कमेंट कुछ भी नहीं आ रहा, <laughs> मतलब आप लोग बोर हो रहे हो क्या? मोनाली एंड, uh, श्रीनिवासुलू, महन सर, गौतम भाई, अब मेरी आवाज आ रही है ना? पक्का बोर नहीं हो रहे हो ना? अगर आप बोर होना प्लीज, देखो बहुत सारी चीजें हैं, हम सोच रहे हैं मतलब कितना चीज बता दें आपको, इसीलिए हम एक महीने को दो दिन में रखा मैंने। आपको सही लग रहा है ना? ओके ओके, ग्रेट ग्रेट। आप लोग प्लीज बोलते रहा करो। मेरे को ये लगता है ना कि मतलब कि अब ये नहीं कि आप क्वेश्चन करो, काउंटर करो, मतलब कि ढेर सारी इधर उधर की पीडीएफ कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी, वो सारी चीजें हम आपको बताएंगे, बट हाँ इससे रिलेटेड आप बत, बत, बताते रहना। ग्रेट, ओके मनीष भाई, ओके ओके, ठीक है। चलिए देखिएगा, हम लोग आते हैं। चलिए हाँ सीरियसली सुनिए आप बस, ठीक है। हम लोग को लगा आप लोग बोर हो गए, भाग गए क्या? एनीवे, तो गाइस <laughs> जी ट्वेंटी आया था 1999 में, founder is G seven, twenty twenty three India president था इसका, यानी कि अध्यक्ष था, और इसका थीम था इट्स वसुधैव कुटुंबकम। ओके गाइस, अब इसमें आपने देखा होगा पीएम मोदी जहां जा रहे हैं वहां पे न्यूज क्रिएट कर दे रहे हैं। न्यूज इन द सेंस कि हमारे लिए बहुत सारी न्यूज क्रिएट हो जा रहे हैं, हमें पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो देन आगे हम मूव करते हैं गाइस, यहां पर क्या कि आ, हम कैसे याद करेंगे। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि इनमें से, इन the follow, in following, इनमें से कौन सी कंट्री नहीं है, यानी कि जी ट्वेंटी का मेंबर नहीं है, कौन सी कंट्री। अब ऐसे क्वेश्चन को टैकल करने के लिए, ऐसे क्वेश्चन से निपटने के लिए सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए दरअसल कौन कौन सी कंट्रीज के मेंबर हैं। तो उस चीज को आप कैसे याद रख सकते हो सबसे इजी वे में, ठीक है, सबसे इजी वे में कैसे, तो उसका ट्रिक बना लो। जैसे अभी हमने आपको सऊदी अरबिया का ट्रिक बताया था, करेंसी का, रियाल का ट्रिक बताया था ना, सेम एज लाइक ये है तो जनरल अवेयरनेस का टॉपिक, बट यहां पे कवर करा दे रहे हैं, ठीक है। जैसे क्या, इट्स गुरुजी, लिसन केयरफुली, ठीक है, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में अफ्रीकन यूनियन में, अफ्रीकन यूनियन में नौकरी करते हैं, नौकरी करते हैं, बस स्टेटमेंट बना लेना। सुनना मेरी बात, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में अफ्रीकन यूनियन, एसएससी एफसीआई और अफ्रीकन यूनियन में नौकरी करते हैं। स्टेटमेंट ऐसे बना लो, बहुत आसान वे में याद हो जाएगा। कैसे हम आपको फिर से लिख दे रहे हैं, यहाँ पे कवर हो जा रहा है, छोटे फॉर्म फॉन्ट में लिख दे रहे हैं, एसएससी एफसीआई और अफ्रीकन यूनियन में नौकरी करते हैं, नौकरी करते हैं। आई, आई होप कि ये आपका विजिबल होगा, ठीक है। अब सुनिएगा, अब आप सुनते चलिएगा कौन कौन सी कंट्री है, देखिएगा। G stand for Germany, U stand for UK, R stand for Russia, U stand for US. Guru, Germany, UK, Russia, U, uh, US, there are four. Guru. J stand for Japan, I stand for India, Guru ji. Sita, S stand for Saudi Arabia. Saudi Arabia is a member of G twenty. Okay, S stand for Saudi Arabia, I stand for Italy, I stand for Italy, T stand for Turkey, T stand for Turkey, A stand for Australia, A stand for Australia. Anthony Albanese is the prime minister of Australia. वो इंडिया में आए थे अभी जस्ट, अभी हम आपको आप यहाँ पर अपडेट कराए, ठीक है। दूसरे ए से, A stand for Argentina, A stand for Argentina, B stand for Brazil. अगली प्रेसिडेंसी 2024 की प्रेसिडेंसी इसी के पास जा रही है। दोबारा डबल एस देन सी, तो दूसरे एस से हो जाएगा South Africa and South Korea. अभी हम याद करने का तरीका भी बताते हैं, इसको कैसे याद करना आपने, ठीक है। South Africa and South Korea. C stand for China, F stand for France, C stand for Canada, I stand for Indonesia, it's I. African Union, it's union, African Union अभी रिसेंटली ऐड हुआ है इंडिया, इंडिया के प्रेसिडेंसी में। And M E, M stand for Mexico and E stand for European Union. Guys, G twenty one member is, ठीक है, यानी कि सारी कंट्रियां। अब फिर सुन लो, अब याद करने का तरीका। अब आपके बहुत सारे लोगों के मन में डाउट होगा कि सर ये तो हौच-पौच हो गया यार, पूरी खिचड़ी बन गई, पूरा दही बन गया। तो आपको ऐसे याद रखना, कैसे याद करोगे आप? आसान वे में, सबसे सिंपल वे में, क्योंकि आपको पता होना चाहिए आप बैंकिंग पढ़ रहे हो तो आपको इकोनॉमी से रिलेटेड न्यूज होनी चाहिए। अगर आप इकोनॉमी पढ़ रहे हो तो आपको करंट का न्यूज होना चाहिए, और करंट अपडेट कर रहे हो तो आप डेडिकेटेड होने चाहिए न्यूज के, या फिर जो तरीका भी हो आपको फॉलो करो, वो डजंट मैटर, आपको पता होना चाहिए कोई सा भी न्यूज, ठीक है, तभी आप डिबेट कर पाओगे। तो यहां पर ट्रिपल एस है, तो एस तीन बार है, एक कहां पर है, इट्स here, यहां एंड यहां, ठीक है। There are three S, it's triple S. First S से क्या स्टार्ट होगा, तो एस से क्या होगा, एक से हो जाएगा इट्स साउथ कोरिया, ठीक है, then Saudi Arabia, Saudi Arabia and South Africa, that's it. आप याद करने का तरीका बना लो। ट्रिपल एस से तीन कंट्रियां, इसके अलावा कोई नहीं। आई से दो, ट्रिपल आई है, तो ट्रिपल आई एक से इंडोनेशिया, एक से इटली और एक से इंडिया। तो लाइक ऐसे आपको याद कराना है ताकि आपको ये सारी चीजें याद रहे।
ठीक है, तो ये आपके जी ट्वेंटी नेशंस हैं जिन्होंने अडॉप्ट यानी कि, अ, इस स्टार्टअप फ्रेमवर्क को, अ, क्या किया है, अ, जो प्रॉपर वे में स्टार्टअप फ्रेमवर्क है इसको अडॉप्ट करने की बात की है जितने भी जी ट्वेंटी मेंबर्स हैं। और उनमें से सऊदी अरबिया एक ऐसा था जिसने इस बात के लिए प्रॉमिस किया कि हम स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए वन ट्रिलियन यूएस डॉलर का प्लेज लेते हैं, यानी कि सपोर्ट का प्लेज लेते हैं, शपथ लेते हैं, यानी कि स्टार्टअप को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। ठीक है, तो लाइक कुछ इस तरह। नेक्स्ट पॉइंट, ऑफलाइन का टाइम हो गया। गुरु, Germany, UK, Russia, US, Mithun sir, Mithun, Mithun Metingal, Germany, UK, Russia, US. Okay dear, हाँ यूके मतलब वही। अच्छा महंत सर, ओके ओके, आ, यानी कि अर्ली मॉर्निंग और अर्ली मॉर्निंग कर ले, नहीं बस, आ, अच्छा एक एक वीक का टाइम दे दो आप मेरे को, ठीक है, हम जल्दी से उस बैच को खत्म कर देते हैं। एक्चुअली मेरी क्लास चल रही है बैंक प्रमोशंस का, जो ऑलरेडी बैंकर है ना उनकी क्लासेस होती हैं, उनकी क्लास हम लेते हैं, तो उनकी क्लास लेने तो बैंक प्रमोशंस में आते हैं बहुत सारी चीजें, बैंकिंग है, करंट अफेयर्स है, करंट बैंकिंग है, तो उनकी क्लास हो रही है, तो उनको उनका भी एग्जाम अभी मतलब दूसरा बैच स्टार्ट हो गया, तो वो भी अर्ली मॉर्निंग के लिए वो जिद करके, अदरवाइज हम नौ बजे से पहले क्लास ही स्टार्ट नहीं करते, बट आप लोग जो नॉर्मल बैंकर हैं उनके लिए था तो थोड़ा इश्यू हो जाता है। कोई नहीं, हम आपका क्या करेंगे कि आपकी क्लासेस को हम पहले कर देंगे, बस एक सप्ताह का टाइम दे दो, ठीक है। ओहो अच्छा ध्रुव सर, I know यार, बुरा लगता है मेरे को भी डियर। चलिए कोई नहीं सर, डोंट वरी, बस एक सप्ताह का, ओनली वन वीक का टाइम दे दो मेरे को बस। Seven A M Vikas sir, seven A M तो पॉसिबल नहीं है, बट एट ए एम कर लेंगे सर, हम उस क्लास को अब और पहले कर लेंगे, तो थोड़ा हो जाएगा। सेवन टू एट टू नाइन कर सकते हैं इसको, इस टाइम तक वाइंड अप कर देंगे इस टाइम तक। एट ए एम, जी हाँ Dharmendra sir, eight A M, eight to nine A M, okay ठीक है, eight to nine, okay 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 good. चलिए आते हैं, फटाफट देख लेते हैं, फिर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। E stand for Harshita European Union, it's a European Union ma'am. M for Mexico and E stand for European Union, यूरोपीय संघ। ओके ओके मुकेश सर, अच्छा कोई नहीं, चलो आते हैं। तो सार साल फर्स्ट क्लास है यार, तो फोकस तो कर ही सकते हैं, बट हाँ अब क्या करें, सबके डाउट है तो डाउट लेना पड़ेगा। पहली क्लास है, पहली क्लास में थोड़े इश्यूज होते हैं डियर, सो डोंट वरी, ठीक है। According to RBI financial stability report, आपसे क्वेश्चन आता है कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आरबीआई कितने दिनों में रिलीज करता है, यानी कि क्या फ्रीक्वेंसी होती है, क्वार्टरली, हाफ ईयरली, एनुअली या मंथली, लाइक कुछ इस तरह। तो RBI financial stability report, the write-offs to gross non-performing asset ratio of stood at the 47.9% in financial year 2023.
दोस्तों किसका राइट ऑफ किया? राइट ऑफ मतलब इट्स डिस्काउंटेड, ठीक है, यानी कि आरबीआई ने कितने, अब यहाँ पर आप लोगों ने पढ़ा होगा NPA, non performing assets. What is non performing assets? NPA होता क्या है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स होते क्या हैं? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, गाइस आप सभी लोग एनपीए के बारे में आप जानते होंगे। नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात करें दोस्तों तो बैंक के ऐसे लोन, ठीक है, बैंक के ऐसे लोन या बैंक के ऐसे एसेट जो बैंक को 90 डेज तक रिटर्न प्रोवाइड ना करे, ना तो प्रिंसिपल में ना तो इंटरेस्ट में, it's known as non performing assets. Exactly Rajan sir, जी हाँ, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर आपको याद है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात करें एनपीए, तो 90 डेज के बाद इसको किसमें मेंशन कर देते हैं हम लोग? एनपीए में। आफ्टर 90 डेज, 90 डेज तक अब क्या होगा, ध्यान सुनना, ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी जा चुका है, बट आईबीपी SBI पीओ में आया, सॉरी सॉरी cbo में नहीं आया, पीओ में आया है। क्या ध्यान सुनना, इसमें आता है कि आफ्टर 90 डेज we are mention किसी भी लोन को किसमें, एनपीए में। तो गाइस फर्स्ट 30 डेज आप सभी को बताना होगा, first 30 days, it's second 30 days and it's third 30 days equal to NPA, यानी कि 90 डेज के बाद एनपीए हो जाएगा। तो ये फर्स्ट 30 डेज को किस नाम से मेंशन किया जाता है, एनीवन? तो गाइस आपको याद रखना it's SMA 0। सेकंड 30 डेज को जाना जाता है दोस्तों SMA 1। Exactly Mithun and Monali, great. And third 30 days is SMA 2। What is the full form of SMA? It's special mention account. क्या होगा? Special mention account. Okay guys, special mention account. Exactly Rajan sir. तो आपको याद रखना है जो हम आफ्टर 30 डेज एनपीए में मेंशन कर, 90 डेज एनपीए में मेंशन करते हैं, तो स्टार्टिंग फर्स्ट 30 ऑल्सो नो यानी नोन एज किस नाम से जाना जाएगा। और आपका SBI पीओ के एग्जाम में क्वेश्चन कुछ यूँ था कि एनपीए मेंशन किया जाता है, आपके ऑप्शंस दिए गए थे NPA, SMA 0, SMA 1, SMA 2, SMA 3, SMA 4, ऐसे करके। तो बहुत सारे लोगों ने गलत आंसर करके आए क्योंकि उनको ये याद था कि तीन एसएमए हैं, एसएमए ये, ये और ये, देयर आर 3। बट कुछ लोगों को ध्यान नहीं था कि एसएमए 1 से स्टार्ट नहीं है, इट्स एसएमए 0, तो एसएमए 2 के बाद वो एनपीए हो जाएगा। कुछ लोगों ने एसएमए 3 के बाद एनपीए टिक करके चले आए, वो निगेटिव यानी कि गलत आंसर हो गया। बहुत सारे कैंडिडेट थे, उनको याद ही नहीं था, ध्यान ही नहीं था। तो बट हम लोग बहुत बारीकी से आपको अपडेट करते हैं, याद रखना है एसएमए 0 से स्टार्ट करना और एसएमए 2 के बाद वो एनपीए हो जाएगा। अब ये तो नॉर्मल है। अभी आपने एग्रीकल्चर लोन की बात किया, आपने देखा होगा महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में बहुत सारे किसानों का लोन माफ हुआ। तो गाइस एग्रीकल्चर लोन कितने दिनों के बाद एनपीए में मेंशन होता है?
कितने दिनों के बाद? तो गाइस कैसे? तो आपको बैंक यहाँ पे बाइफर्केट करता है दो चीजों में। एक होता है शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप, क्या होता है अभी हम एनपीए होगा तो हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, डोंट वरी, बट आपको बस एक आ, आ, आप समरी देख लो। एक होता है शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप, एक होता है long duration crop. Short duration crop को कितने दिनों के बाद एनपीए में मेंशन होता है? यहाँ पर तो आपने बोल दिया sir it's 90 days, after 90 days we mention in NPA, ठीक है। बट शॉर्ट ड्यूरेशन और लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप की बात करें तो शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप की बात करते हैं तो शॉर्ट ड्यूरेशन को कितने दिनों के बाद एनपीए में, तो गाइस इट्स टू क्रॉप सीजन। क्या? Two crop season. And long duration crop को वन क्रॉप सीजन के बाद एनपीए में मेंशन किया जाता है। Shruti ma'am, Shruti ma'am and uh, सब लोग जितने भी हैं, uh, हाँ श्रुति मैम 18 मंथ्स मेंशन कर रही हैं। मैम पहली चीज तो इसको मंथ मेंशन नहीं करना बच्चे, आपको आपको क्या मेंशन करना है, इट्स क्रॉप ड्यूरेशन या क्रॉप सीजन, याद रखिएगा it's not duration actually, it's crop season. आपको एग्रीकल्चर में क्रॉप सीजन, भाई कोई भी किसान अगर लोन लेता है एग्रीकल्चर के लिए तो किसी न किसी क्रॉप के लिए लोन लेगा ना, चाहे वो बनाना की क्रॉपिंग करे या फिर आपका हार्वेस्टिंग, यार जिसका भी चीज हो, चाहे पैडी हो, वीट हो, डजंट मैटर। तो उसका क्रॉप सीजन क्या है, गेहूँ कितने दिनों में बन के तैयार, यानी पक के तैयार हो जाता है। प्रॉपर वे में अगर हम बात करें शुरू से लेकर अंत तक तो प्रॉपर सिक्स मंथ लग जाते हैं मोटा मोटी। तो इट्स क्रॉप ड्यूरेशन, तो याद रखना है। तो शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप को दो क्रॉप सीजन के बाद एनपीए में डाला जाता है एंड लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप को वन क्रॉप सीजन के बाद एनपीए में मेंशन किया जाता है। तो ये सारी चीजें आपको अपडेट रखनी है, ये एक्चुअल आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। ओके, आई होप चीजें क्लियर हैं गाइस, यस और नो? ठीक है, तो ये चीजें याद रखना। तो यहाँ पे कि, किस बैंक को, private sector bank, public sector bank, all scheduled commercial bank, small finance bank या रीजनल रूरल बैंक्स। तो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में आ, आ, ये मेंशन किया आरबीआई ने कि हम कितने लोगों के, यानी कि इनमें से किसके बैंक को, किसके लोन को, यानी कि कितना six seven forty seven point nine percent को क्या किया है, राइट ऑफ किया है, यानी कि डिस्काउंटेड, यानी कि छूट दे दी है। तो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, यानी कि जितने भी प्राइवेट सेक्टर बैंक्स थे, ठीक है, उनके 47.9% को राइट ऑफ कर दिया आरबीआई ने। एक अकॉर्डिंग आपको से बात है, राइट ऑफ किया होगा तो बैकएंड से सपोर्ट मिला होगा किसका, गवर्नमेंट का या फिर और किसी चीजों का। तो आरबीआई ने फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में ये चीजें मेंशन की हैं, ठीक है, सभी प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के, ठीक है। तो गाइस आपको यहां पर आ, ये चीजें याद रखना आप लोगों ने यहाँ पर, ठीक है। अगला, <clears throat> माफ कीजिएगा, पानी दे दीजिएगा, हाँ ठीक है। अगले पॉइंट को मूव करते हैं दोस्तों।
Renukast, uh, please speak in English also if you are teaching in full Hindi content. Uh, Renukast, uh, I think, uh, सारे कंटेंट तो आपको इंग्लिश में ही है एंड एक्सप्लेनेशन भी हाँ थोड़ा बहुत हो जाता होगा, बट एक्चुअली मैम अगर आपको मैम या सर जो भी है, uh, आपको अगर, uh, आपको एक फॉर्म मिलेगा अभी में, आप उस फॉर्म को फिल कर लेना, अभी जस्ट आपको मिल जाएगा, हम बात कर लेंगे बैकएंड से। देन अगर आपको प्रॉपर वे इंग्लिश में चाहिए, प्रॉपर इंग्लिश में चाहिए, ठीक है, देन आपको वहां पर उस फॉर्म को फिल कर देना, आपको इंग्लिश की क्लास अवेलेबल हो जाएगी। ओके, एंड मुकेश सर का कमेंट आंसर आ रहा है, इट्स HDFC bank. Okay, आते हैं, स्टार्ट करते हैं। Which of the following was introduced its, uh, global private banking business, global private banking business in India to serve high net worth, HNW, high net worth and ठीक है, and ultra high net worth individuals and their families. Guys, Citibank, HSBC, HDFC, ICICI and IDFC. Which bank? तो गाइस यहां पर क्वेश्चन क्या है, high net worth and ultra, ultra high net worth individuals and their families को global private banking business serve करेगा और इंट्रोड्यूस किया इन्होंने किस किस बैंक ने, इट्स एचएसबीसी। दोस्तों किसने, वेदांत डोंट वरी, हम बता देंगे, अभी रुक जाओ, अभी यहाँ पे आपको कट ऑफ की बात है प्रीवियस ईयर की, पहले ये तो देख लो सर, अभी क्लास की जो टाइमिंग है वो तो कवर कर लो मेरे भाई, प्लीज प्लीज प्लीज। ओके देखिएगा एचएसबीसी, एचएसबीसी की बात करते हैं guys, what is the full form of HSBC? सबसे पहला question, full form of HSBC, HSBC का पूरा नाम क्या है? Anyone? And where is the headquarter of HSBC? HSBC का हेडक्वार्टर कहां पर है? और दोस्तों सबसे कॉमन क्वेश्चन, आप सभी लोग बैंकर हो, आप सब लोग जवाब देना, ये normal common question in the sense की, आई मीन टू से कि, uh, ये नॉर्मल सबको पता होगा ही होगा। फर्स्ट एटीएम, ध्यान सुनिएगा, first ATM in India launched by which bank? किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया था पहला एटीएम इन इंडिया, इंडिया में? And which committee recommended it establishment of ATM? किस कमिटी ने रिकमेंड किया था एटीएम के एस्टैब्लिशमेंट के लिए गाइस? तो आपको यहां पर याद रखना है, उस कमिटी का नाम हमने आपको अभी कुछ देर पहले ही बताया था, सी रंग राजन कमिटी। क्या होगा? सी रंग राजन कमिटी, हमारे आरबीआई के former governor Rangarajan committee, C Rangarajan committee. Okay, and दोस्तों first ATM in India, first ATM in India HSBC ने लगाया था। किसने लगाया था? एचएसबीसी ने लगाया था और फर्स्ट एटीएम इन इंडिया, ये याद रखना है आप लोगों ने। एंड गाइस एक मिनट, अ, ठीक है, ये ध्यान रखना। हाँ, फर्स्ट एटीएम इन इंडिया 1987 में किसने लगाया था? एचएसबीसी ने लगाया था। एचएसबीसी का फुल फॉर्म क्या है? Hong Kong Shanghai bank corporation, Hong Kong Shanghai bank corporation. And दोस्तों वेयर इज द हेडक्वार्टर? तो इट्स लंदन। कहां पर इसका हेडक्वार्टर है? लंदन। सर आंसर दे दिया, ओके कोई नहीं, आप सभी लोग आंसर दे रहे हो, I know यार, हम आपसे आपको चेक नहीं कर रहे हैं आंसर के लिए, बस हम आपको एंगेज करने की कोशिश करते हैं। आप जवाब तो नहीं पता तो आप डिस्कस करो, यहाँ पे आप सभी के कमेंट ऑन होंगे, इसीलिए मैंने ऑन कर रखा है। आप लोग सब जवाब दो, किसी का देखो गलत होगा तब याद हो जाएगा वो चीजें, ठीक है, अगर सही है तो कोई बात ही नहीं, फिर तो माशाअल्लाह अच्छी बात है। देखो अब यहाँ पे हम हाईलाइट कर देते हैं, what is the full form of HSBC, Hong Kong Shanghai bank corporation, ठीक है, where is the headquarter guys, it's London. 1987 में इंडिया में सबसे पहला एटीएम एचएसबीसी ने लगाया था, और एटीएम लाया गया था किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? सी रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे, ठीक है, रंगराजन, ठीक है, रंगराजन, ठीक है। तो गाइस ये ध्यान रखना आप लोगों ने। और, आ, फॉर्मर आरबीआई गवर्नर, ठीक है। और दोस्तों एक चीज और याद रखना आप लोगों ने, ठीक है, सी रंगराजन, ये चीजें तो पता ही है, ये तो इन्हीं कमेटी के रिकमेंडेशन पे। देखो सी रंगराजन कमेटी ने दो चीजों के लिए रिकमेंड किया था, फर्स्ट इज एटीएम एंड दोस्तों second is financial inclusion, second is financial inclusion, financial inclusion, वित्तीय समावेशन। आज आप बैठते हो इंटरव्यूअर के सामने या फिर आप किसी कस्टमर के सामने बैठते हो तो आपको टारगेट दिया जाता है फाइनेंशियल इंक्लूजन का। अब फाइनेंशियल इंक्लूजन में टारगेट क्या होता है, ठीक है, आपके बैंक को टारगेट मिलता है कि भाई हम उस एरिया में, उस क्षेत्र में, ठीक है, बैंकिंग फैसिलिटी मुहैया कराएंगे, ठीक है, बैंकिंग फैसिलिटीज किसमें, अफोर्डेबल कॉस्ट पर, ठीक है, अफोर्डेबल कॉस्ट पर बैंकिंग सर्विसेज मुहैया कराएंगे। तो गाइज ये आपका जो प्रोसेस है ये फाइनेंशियल इंक्लूजन कहा जाता है। अनबैंक्ड पीपल, अनबैंक्ड एरियाज, तो आपको ऐसे, तो ये कॉन्सेप्ट ये दरअसल इस किस कमेटी ने रिकमेंड किया था, तो ये रंगराजन कमेटी। आप पढ़ोगे कहीं पर, गूगल करोगे तो कई कमेटियां दिखेंगी आपको, कालिया कमेटी, ठीक है, रंगराजन कमेटी, कंफ्यूज होना बिल्कुल भी नहीं, इट्स रंगराजन कमेटी ने रिकमेंड किया था financial inclusion and ATM. Guys ATM, what is the full form of ATM? ATM का पूरा नाम क्या है? एंड सबसे अभी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस करेंगे, what is the full form of ATM? Guys ATM का पूरा नाम क्या है? कितने लोगों को पता है? देखो सबको पता होना चाहिए यार, प्लीज। ऑटोमेटेड टेलर मशीन, हम सबका कमेंट देखेंगे यहाँ पर। देखो गौतम आ, आ, उत्तम मिश्रा सर का जवाब आ रहा automatic. Uttam sir it's automated होगा सर, नॉट ऑटोमेटिक एक्चुअली, और not tailoring. Vatsal Kapadia sir, it's not tailoring, automated teller machine actually only.
ठीक है, देखो ये चीज देखो सबको पता है, ऐसा नहीं है हम किसी को कह रहे हैं किसी को नहीं पता, सबको पता है। But what is the full form of ATM? It's automated teller machine. Okay guys, ATM. और दोस्तों एटीएम की बात करें, एक चीज और याद रखना, सबसे important point, what is the difference, सबसे common question, what is the difference between ATM and debit card? जवाब दीजिएगा। हाँ मिथुन, मिथुन सर, ऑटोमेटिक भी ऑप्शन में होगा। Exactly Srishti, Srishti Hatti ma'am, it's not automatic, automated कर लेना। ओके, ऑप्शन में होंगे यार, याद रखना ऑप्शन में सब होगा और कंफ्यूज हो जाओगे आप सभी लोग, क्योंकि उसमें एग्जाम का फोबिया और फियर, प्रेशर रहता है और हम लोग ठकाठक ठकाठक आंसर देने के चक्कर में, और क्यों? क्योंकि हमारा सेक्शनल भी है टाइमिंग, तो उसमें हमको खत्म भी करना होगा, तो आप लोग गलत करने से बचना, बिल्कुल काम होके, ठीक है। तो अच्छा, what is the different difference between ATM and debit card? ATM और डेबिट कार्ड के बीच में अंतर क्या होता है? एनीवन? देखो आप सभी लोग को पता होना चाहिए, ATM can not be used for UPI payments while debit card, debit card can be used for the same. Okay, ATM card ATM machine में यूज होगा। अच्छा, और डेबिट कार्ड एटीएम मशीन में नहीं यूज होगा? कर्मा राठौर सर <laughs> बताओ अंतर क्या होता है? ठीक है, नॉर्मल चीजें हैं। देखिए यार, नॉर्मल चीज, बस सिंपल वे में आ, सौम्या मैम को हम और एक्सप्लेन कर देते हैं यहाँ पर, मतलब आ, इनके आंसर्स को, ठीक है, ध्यान सुनना। ATM is a machine, Uttam sir क्या यार, एटीएम इज अ मशीन, ये तो वही वाली बात है कि एटीएम का full form any time money, ठीक है। चलिए इधर देखिएगा, कोई नहीं, एटीएम और डेबिट कार्ड में डिफरेंस क्या होता है गाइस? एटीएम से आप ओनली आप क्या कर सकते हो, आप ओनली कैश विड्रॉ कर सकते हो। क्या कर सकते हो? Only cash withdraw. And debit card को आप, आप टैप एंड पे कर सकते हो, ठीक है, आप स्वाइप यानी कि स्वाइप कर सकते हो, आप उससे ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो ई कॉमर्स ई गेटवे पर, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आप डिपॉजिट कर सकते हो और विड्रॉ कर सकते हो, किससे? डेबिट कार्ड से। बट एटीएम से आप केवल केवल क्या कर सकते हो, आप कैश विड्रॉ कर सकते हो। Exactly Karma Rathore, debit card में आप ऑनलाइन यूज भी कर सकते हो। जी हाँ सर, बस एक लाइन का डिफरेंस है डियर, एक लाइन का। एटीएम में केवल केवल आप कैश विड्रॉ हो सकता है, बट डेबिट कार्ड में आप सारा कुछ कर सकते हो, ठीक है, टैप एंड पे, स्वाइप, ठीक है, online payment, debit and deposit and withdraw, ठीक है, ये सारा कुछ अवेलेबल होता है। जी हाँ, तो आज में आपने देखा होगा सभी डेबिट कार्ड के ऊपर, एटीएम कार्ड के ऊपर क्या लिखा होता है, एटीएम कम डेबिट कार्ड, या डेबिट मेंशन होता है इट्स अ डेबिट कार्ड। तो मेरी बात समझ में आई आप सभी को? ये सारी चीजें क्लियर है गाइस, यस और नो बताइएगा, हाँ या ना? क्लियर है गाइस?
ओके गुड। तो आप बताइए, इतना चीज क्लियर है आपको? आज आपने एक चीज, जितने भी क्वेश्चन किए, आप सात आठ क्वेश्चन किया होगा, दस क्वेश्चन अप्रॉक्स, आठ क्वेश्चन होगा, ज्यादा नहीं, सेवन टू एट क्वेश्चन किया होगा। तो सेवन टू एट क्वेश्चंस में गाइस आपको मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिला। ऐसे आपको प्रॉपर वे में दिसंबर तक आपको करंट कवर, कवर करना होगा और उसमें कितनी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, it's a lot of question, यानी कि आपके पास पूरा पूरा स्टैटिक को कवर कर ले रहे हैं हम लोग यहाँ पर, साथ ही साथ करंट को भी कवर कर रहे हैं। आज फर्स्ट क्लास है, ठीक है, आज फर्स्ट क्लास है तो फर्स्ट क्लास को बहुत ज्यादा हेक्टिक नहीं बनाना आपके कि हाँ आज ही लास्ट क्लास हो गया, बिल्कुल नहीं। हम आपके साथ हैं, प्रॉमिस करते हैं जब तक आपका आपको प्रॉपर वे में पूरा कंप्लीट नहीं हो जाएगा एग्जाम से पहले तक, तब तक हम आपको नहीं छोड़ेंगे। इस चीज के लिए आप प्रॉमिस कर सकते हो, हम भी आपके साथ के ही हैं, हम आपके बीच के ही हैं, ठीक है। सो आप लोग प्लीज इस चीज के लिए कभी ये मत होना, पैनिक नहीं होना कि अरे वैभव की क्लास छूट गई यार, वैभव की क्लास स्किप हो गई, कुछ नहीं यार। आप जब बोलोगे हम यूट्यूब पे क्लास लगवा लेंगे, जब बोलोगे हम एक्स्ट्रा क्लास लगवा लेंगे, सो डोंट वरी, ठीक है। ओके, तो आ, आते हैं अगले पॉइंट पर मूव करते हैं। हाँ देखो यहाँ पर देखो, HSBC has introduced its global private banking business in India. HSBC has launched to serve high net worth <clears throat> and, uh, high, uh, ultra high net worth individuals and their families. HSBC has launched new business which is aimed to at client with investable asset of over 2 million. अभी इन्होंने नया बिजनेस इन्वेस्ट, uh, uh, स्टार्ट किया है, मैं कह सकते हो इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है, लॉन्च किया है लोगों के लिए, जिसका, uh, जो इन्वेस्टेबल एसेट है जिसका 2 मिलियन, uh, यूएस डॉलर के ओवर है, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, क्वेश्चंस के साथ में सब क्वेश्चंस करवाते हो, इसकी पीडीएफ मिली। कर्मा राठौर, अभी हम जैसे देखो आपका जितना भी एनोटेशन, जितना भी मैंने लिखा है, सारे क्वेश्चन किया है मैंने, उसको लिखा भी है, ठीक है। यहां पर एनोटेशन के साथ आपका जो भी मिलेगा उस सभी को पीडीएफ में कन्वर्ट करके हम आपको शेयर कर देंगे। ओके, क्लियर है? कोई डाउट, कोई क्वेश्चन? चलो आज के लिए हम लोग इतना ही रख लेते हैं, ठीक है। आज के लिए हम इतना ही रख रहे हैं और हम आपको 5 मिनट प्रायर, हम 5 मिनट पहले छोड़ रहे हैं। अगर आपको प्लान होता है तो एक ही दो दिन में हम आपकी क्लास को 8 टू 9 कर लेते हैं, ठीक है, 8 से 9 कर लेते हैं, ठीक है गाइस, सुबह 8 से 9 कर लेंगे हम लोग। अच्छा, इसको क्वेश्चन कवर कर लें। देखो, who chaired the interdepartmental group of RBI that recommended measure to internationalize rupee? दोस्तों अपनी इंडियन करेंसी को आपने देखा होगा आरबीआई ने बोला है कि हम अपनी इंडियन करेंसी को इंटरनेशनलाइज करने वाले हैं। उसका क्या करने वाले हैं? अंतरराष्ट्रीयकरण हमारी इंडियन करेंसी को, मतलब ऑफकोर्स ही बात है, कौन कंट्री नहीं चाहती यार इंटरनेशनलाइज करना, ठीक है। तो यहां पर इसके लिए इंटर डिपार्टमेंटल ग्रुप बना है। देखो कोई भी चीज होता ना, आरबीआई इतनी सी काम होगा, इस छोटो सा काम, उस छोटू से काम के लिए आरबीआई एक कमेटी बनाएगी, एक वर्किंग ग्रुप बनाएगी, उस ग्रुप का चेयरमैन भी दिया जाएगा। तो यहां पर वो क्वेश्चन हमारे लिए नया चीज बन जाता है वो, ठीक है। तो इंटर डिपार्टमेंटल ग्रुप क्रिएट किया है और उसका चेयर किसका अध्यक्ष, किसको अध्यक्ष बनाया है, तो राधा श्याम राथू को। किसको गाइस? राधा श्याम राथू को।
किसको? राधा श्याम राथू को। ओके गाइस, अब यहाँ पे देख लेंगे हम। RBI panel recommended measure to internationalize rupee. Okay, it's recommended, uh, recommended facilitating a local currency settlement. आपने अभी देखा होगा हम यूएई से लोकल करेंसी में डील किए हैं क्रूड ऑयल के लिए। किसके लिए? क्रूड ऑयल के लिए। और क्रूड ऑयल को हमने पेमेंट किया है in which currency guys? Dirham, because dirham is the currency of, dirham is currency of UAE, United Arab Emirates. अभी पीएम मोदी कॉप 28 की मीटिंग में वहीं पर गए थे, ठीक है। It also recommended encouraging opening in INR, ठीक है, accounts for non resident both within outside India, यानी कि जो इंडिया में तो रह ही रहे हैं जो ठीक है, जो इंडिया के बाहर है उनका भी अकाउंट हम किसमें आईएनआर अकाउंट्स ओपन करते हैं, यानी कि जो हमारी इंडियन करेंसी में, वहां की करेंसी में जो अमाउंट दिखता है वो नहीं, हमारी इंडियन लोकल करेंसी में, हमारे इंडिया की करेंसी में अकाउंट ओपन होगा। Inter departmental group of Reserve Bank of India was chaired by RBI executive director, ध्यान सुनिएगा, RBI executive director Radha Shyam Rathu. Guys एक क्वेश्चन और आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि at present how many executive director in RBI? There are 16। अभी वर्तमान समय में आरबीआई की कितने, आरबीआई में कितने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं? Guys there are 16 executive director at in RBI at present, अभी वर्तमान समय में। ओके गाइस, एक चीज और, एक चीज और याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट, हमने ये 16 वाला क्वेश्चन क्यों बताया आपको, क्योंकि अभी रिसेंटली में अभी एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि आप SBI क्लर्क पिछले साल की बात करें, पिछले पिछले साल की बात करें और अभी में क्वेश्चन ये था, पिछले साल SBI क्लर्क में क्वेश्चन था कि अभी जो नीरज चोपड़ा का जो जैवलिन है, जो भाला है, जो जैवलिन है, what is the weight of Indian main javelin, यानी कि जो, जो पुरुष जैवलिन होता है, मेल जैवलिन होगा, उसका वेट कितना है। तो आपको बता दें फॉर नॉलेज इट्स 800 ग्राम, कितना? 800 gram. And what about female javelin? Female javelin, तो गाइस ये क्वेश्चन अभी अभी आया था, इट्स 600 ग्राम्स, 600 ग्राम फीमेल जैवलिन का वेट है, 800 ग्राम मेल जैवलिन का वेट है। एक्चुअली ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, इसीलिए हम आपको यहां पर मेंशन कर दिए कि how many executive director in RBI at present. Guys there are it's, uh, it's, uh, 16, okay, 16, uh, आपके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं अभी वर्तमान समय में। ओके, uh, आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों। ओके, आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में कल में हम लोग फिर से इसके आगे कैरी फॉरवर्ड करेंगे। एंड, uh, बहुत सारी चीजें हैं जो आपसे अपडेट भी करना है, बहुत सारी चीजें आपको हर, हर सभी क्वेश्चन में, एवरी क्वेश्चन आपको नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ढेर सारा क्वेश्चन वहां पर अलग से स्टैटिक का क्रिएट होगा, और नहीं होगा तो हम आपका क्रिएट कर देंगे, don't worry. Sheikh Rajan sir, uh, कल, कल की क्लास आपके 8:30 टू 9:30 ही मेंशन करो आप अभी फिलहाल के लिए 8:30 टू 9:30। सो प्लीज आप 8:25 पर अवेलेबल रहना अपने पोर्टल पे, क्योंकि मेरा, आ, जो मेरे यहाँ पर है वो स्टार्ट हो जाता है 8:25 पर, 8:25 पर मेरा पोर्टल ओपन हो जाता है यहाँ पर क्लास का, तो हम स्टार्ट कर देंगे। हम 5 मिनट एक्स्ट्रा ही लेके चलेंगे, यानी कि 1 घंटा 5 मिनट की क्लास होगी आपकी। तो आप कल प्लान करके वैसे ही आना सर 8:25 पर, एनी हाउ आप सभी लोग अवेलेबल रहना, ओके। और गाइस एक चीज और सबसे इंपॉर्टेंट, आपकी जस्ट इसके बाद फीडबैक फॉर्म जाएगा, सो प्लीज आप सभी लोग फीडबैक फॉर्म फिल कर देना, ठीक है। ये, ये इंपॉर्टेंट भी है एक लेखे से, मेरे लिए भी और आपके लिए भी, ओके। तो आप सभी लोग, और क्लास के वहां पे पूछा जाएगा कैसी रही क्लास, तो वो आपको पता ही है। Anyway, how to job profile certificate, देखो दिल राय एंड, uh, किसी और ने पूछा है गाइस जॉब प्रोफाइल की बात करें, जॉब प्रोफाइल की बात करते हैं तो गाइज आप जॉब प्रोफाइल में पहली चीज तो आपका यहां पर पूछ बोला गया SBI पीओ की इक्विवेलेंट होनी चाहिए वर्किंग प्रोफाइल। तो जरूरी नहीं आप ये वर्किंग प्रोफाइल अगर SBI पीओ की इक्विवेलेंट होगा तो पर सैलरी जस्टिफाई नहीं हो पाएगा। तो यहां पर दोनों चीजें, आ, स्क्रीनिंग कमेटी जो है वो दोनों चीजें देखेंगी, आपकी जॉब प्रोफाइल यानी कि जो आपका वर्किंग प्रोफाइल है वो, ठीक है। एंड दोस्तों आ, दूसरा चीज क्या होगा, दूसरा आपका क्या देखा जाएगा, आपकी सैलरी, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं कि कोई सेल्स ऑफिसर है और उसकी सैलरी 13,000 है तो आप उस प्रोफाइल को जस्टिफाई नहीं कर रहे हो, ये ध्यान रखिएगा आप सभी लोगों ने। तो इस चीज को बहुत प्रैक्टिकल वे में मेंशन करना है अपने जॉब प्रोफाइल को, पहली चीज। दूसरी चीज क्या होती है, अगर आपसे पूछा जाए आपकी किस पोस्ट से आप हो या फिर आप, अ, रिजाइन कर दिया, ठीक है, या फिर आप अभी वर्किंग हो, तो आपको क्या करना, आपको कोई सर्टिफिकेट प्राइवेट सेक्टर्स वाले बहुत रेयर देते हैं प्राइवेट बैंक्स, ठीक है। तो आपका H R S, H R M S portal बना होगा, <clears throat> H R M S portal पे आपकी डेजिग्नेशन लिखा होगा, सॉरी, हाँ, <clears throat> वो डेजिग्नेशन आप क्या करो, उसका स्क्रीनशॉट लेके अपलोड कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो। सो don't worry, इसका कोई इशू नहीं है, आपको वहां पर वेरीफाई हो जाएगा। वैसे भी वो क्रॉस वेरिफिकेशन जरूर करेंगे, उनको पता होता है। जो स्क्रीनिंग कमेटी बनेगी ना, प्राइवेट सेक्टर बैंकर भी होंगे वहां पर, जो अच्छे पोस्ट पर होंगे उसी स्क्रीनिंग कमेटी में, ठीक है। Then वही डिसाइड करते हैं कि हम, हमको आगे लेके जाना चाहिए या नहीं। Branch manager of course Santosh sir, of course चलेगा सर, इसमें कोई बात ही नहीं है, नहीं चलेगा, ठीक है। सीनियर मैनेजर, मैनेजर, ये सब चलेगा, बस ऑफिसर रैंक होना चाहिए, आपको क्लर्कियल कैडर नहीं होना चाहिए, दैट्स इट। ये याद रखना, बैकएंड पे क्लर्कियल कैडर, जैसे हम लोग का, हम लोग लिखते हैं सीनियर फैकल्टी, ठीक है, तो सीनियर फैकल्टी के बैक लास्ट में लिखा होता है <clears throat> हमारा डेजिग्नेशन सीनियर मैनेजर, और नॉर्मल फैकल्टी मैनेजर पर होते हैं। तो अगर हम एक एग्जांपल बता रहे हैं हम आपको बस, ठीक है, तो वैसे ही आपका वहां पे लिखा होगा कि आप पोस्ट क्या है, जो लोग, लोग जानते हैं, जो रिटेल में कस्टमर जानता है, हमारे कलीग जानते हैं, बट एक्चुअल हमारा डेजिग्नेशन क्या है, वो चीजें होंगी, तो एचआरएमएस में मेंशन होगा, आप उसको भी देख सकते हो, ठीक है। तो जॉब प्रोफाइल मेंशन करना बहुत जरूरी है, ठीक है, और जस्टिफाई करना होगा आपको, अदरवाइज स्क्रीनिंग कमेटी फिर आपको आगे नहीं बढ़ने देगी, ठीक है।
Saqib Noor, tailor is eligible for CBO और नॉट? आई थिंक नहीं होगा टेलर। टेलर अब जरूरी नहीं है, टेलर में देखो, टेलर में कभी ऑफिसर भी बैठते हैं, कभी क्लरिकल कैडर के लोग भी बैठते हैं। So please Saqib Noor sir, एक बार आप कंफर्म कर लेना अपना क्या है। कोई इशू नहीं है पंकज सर, अब इतना भी नहीं, प्रीवियस जॉब में सैलरी बहुत कम नहीं होनी चाहिए सर। अब देखिए एक एग्जांपल समझो मेरी बात, मैं टू द पॉइंट समझना मेरी बात। अब सैलरी अब दस हजार है सर, तो क्या आप जस्टिफाई, एक एग्जाम, हम आपको नहीं जस्टिफाई बोल रहे हैं, आपको नहीं बोल रहे कि आपकी सैलरी दस हजार होगी, कहने का मतलब क्या है, अगर किसी की सैलरी बारह हजार पंद्रह हजार होती है, क्या उस पोस्ट को जस्टिफाई कर रहा है सर जो SBI CBO ने मांगा है? आप अपने से सोच कर रखना, आप स्क्रीनिंग कमेटी हो, ठीक है, वहां पर क्या होगा। हाँ तो प्रोफाइल सेल्स ऑफिसर चलेगा, चलेगा। सोशल मीडिया ग्रुप, आप मेरा ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हो, बट अभी मैं, अब हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, आप कल में आपका ग्रुप बन गया, बट आज वाली क्लास में नहीं इन्फॉर्म करेंगे, कल वाली क्लास में इन्फॉर्म करेंगे। ओके, आपका एक ग्रुप है, वहां पर आप जुड़ सकते हो, ठीक है, आपका एक ग्रुप है, वहां पर आप जुड़ सकते हो, टेलीग्राम पर ग्रुप है जहां पर हम आपको सारे डाउट्स, सब, सब कुछ, डाउट्स इन द सेंस कि अगर कोई डाउट हुआ लाइक, अ, प्रोफाइलिंग के लिए या फिर कुछ ऐसे पर्सनल डाउट्स हुए, वो चीजें, क्लास के डाउट आप क्लास में डिस्कस कर लेना, वहां पर पीडीएफ भी मिल जाएगा और पीडीएफ क्लास के रिकॉर्डिंग के बाद भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। ओके डियर, हाँ हाँ, assistant manager Susmita and Saumya दोनों चलेगा मैम, डोंट वरी। हाँ हाँ, डीएम डेप्यूटी मैनेजर भी चलेगा मुकेश सर, ऑफ कोर्स चलेगा, ठीक है, बट आप समझ लेना कि क्या कहना चाह रहे हैं हम, ठीक है। तो थैंक यू गाइस, आज के लिए फिलहाल इतना ही, एंड प्लीज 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 आप सभी लोग फीडबैक फॉर्म फिल कर देना यहाँ पर। हाँ हाँ प्रतीश, नौ के बाद आप कर सकते हो, बट आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में क्लास मिलेगा सर, वो प्रतीश सर रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा। ओके एंड थैंक यू दोस्तों, have a great day, best of luck. एक बार फिर से दिन भर के लिए बेस्ट ऑफ लक, एंड, uh, फिर से मिलते हैं। लव यू यार, हैव ए ग्रेट डे, नमस्कार, धन्यवाद, महादेव, राधे राधे।